देखो ऐसा है, अब इमरती जी का रस खत्म हो गया, जो अंदर चाशनी होती है, अब उनके लिए मैं कुछ बात नहीं करूँगा।
अपना अपमान की बात है, बहुत बड़ा अपमान उनने किया है हमारा, हमारा क्या पूरे प्रदेश की महिलाओं का किया है। तो मैं तो ये समझती हूँ कि कांग्रेसों की आ, मतलब उनकी सद्बुद्धि, भगवान उनको सद्बुद्धि दे। जितने बचे हैं वैसे तो सफाई हो गई है और होने जा रही है, पूरी की पूरी कांग्रेस समाप्त हो जाएगी। तो हम यही कहना चाहते हैं कि ऐसे प्रदेश अध्यक्ष बनाने पे राहुल गांधी और सोनिया गांधी जी को उनको भी थोड़ा सोच समझ के बनाना था कि ऐसे आदमी को बनाया है जो महिलाओं का ही सम्मान नहीं कर रहे, जबकि हम किसी के पैरों से थोड़ी चलने वाले। हमें बाबा साहब ने अधिकार दिया है, भीमराव अंबेडकर ने अधिकार दिया है कि हम बाहर निकलें। ऐसा नहीं कि एक समाज की महिलाओं को दिया है, सभी समाज की महिलाओं को दिया है। और अगर ऐसी बात बोलेंगे तो जो हमारे और अच्छे अच्छे बड़े बड़े घराने की महिलाएं हैं वो तो शर्म के मामले वैसे ही नहीं निकलेंगी। लेकिन मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि कांग्रेस में चाहे दिग्विजय सिंह हो, चाहे कमलनाथ जी हो, चाहे जीतू पटवारी हो, वो हर महिला के साथ ऐसा ही बोलते हैं और उन्हें बहुत शर्म आना चाहिए, ऐसा नहीं बोलना कि दिमाग और बुद्धि नष्ट हो गई है। ईश्वर से मैं प्रार्थना कर रही है कि उनको बुद्धि दे, सद्बुद्धि दे, इससे वो अच्छे से बात करें महिलाओं से। मैं एस पी को शिकायत करूंगी, मैं अशोकनगर भी आवेदन दूंगी और मैंने डबरा भी आवेदन दे दिया है।
इतना घटिया बयान
भैया भैया पीछे करो, नीचे करो थोड़ा सा, राइट
कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष के द्वारा ये मानसिकता दिखाती है
टच हो रहा है यार, दिख रही है।
कांग्रेस प्रदेश के अध्यक्ष की महिलाओं के प्रति, कांग्रेस पार्टी की महिलाओं के प्रति, और जो निम्न स्थिति तक गिर चुकी है कांग्रेस, इसका जवाब कांग्रेस को सारे प्रदेश की महिलाएं आने वाले दिनों में देंगी।
कल एक कार्यक्रम के दौरान कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्री जीतू पटवारी द्वारा दिया गया वो बयान है जिसने एक बार फिर यह साबित कर दिया कि कांग्रेस पार्टी का चरित्र, कांग्रेस पार्टी की मानसिकता महिला विरोधी है। हमारे प्रदेश की पूर्व मंत्री और दलित समाज की एक सम्माननीय महिला श्रीमती इमरती देवी जी के बारे में जो बयान जीतू पटवारी ने दिया है वह घोर निंदनीय है। और मैं हमेशा कहती हूँ कि इस देश में कांग्रेस पार्टी का होना ही इस देश का बहुत बड़ा दुर्भाग्य है, क्योंकि ये वह पार्टी है जिसने कभी हमारी संस्कृति का सम्मान नहीं किया और सम्मान तो बाद में, संस्कृति को तार तार करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी।
हमारे देश की संस्कृति में महिलाएं हमेशा से सम्माननीय रही हैं। हमारे देश में महिलाओं को शक्ति स्वरूपा कहा जाता है, अर्धनारीश्वर की संज्ञा दी जाती है। हम यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता के भाव वाली संस्कृति के पालनहार हैं और हम हमारी संस्कृति इस देश में महिलाओं का सम्मान करने की हमका हम सबको संदेश देती है। लेकिन कांग्रेस पार्टी ने जिस प्रकार से बार बार इस देश में महिलाओं को अपमानित करने का काम किया, महिला विरोधी बयान देने का काम किया, कांग्रेस पार्टी ने ये साबित कर दिया कि उनके लिए इस देश में महिलाओं का कोई महत्व नहीं है। एक नहीं अनेकों उदाहरण हमारे सामने देखने को मिल जाते हैं। आज दुख है मुझे इस बात का कि श्रीमती इमरती देवी जी के लिए जो बयान कांग्रेस अध्यक्ष ने दिया है वो मात्र श्रीमती इमरती देवी जी को दिया गया बयान नहीं है, ये संपूर्ण नारी जाति का, ये संपूर्ण महिला जाति का अपमान है और साथ ही साथ एक दलित समाज की सम्माननीय महिला के बारे में इस प्रकार के बयान संपूर्ण दलित समाज का भी अपमान है। हम घोर निंदा करते हैं और कांग्रेस पार्टी से ये पूछना चाहते हैं कि उनकी पार्टी में भी महिलाएं हैं, क्या वो उनको भी इसी नज़र से देखते हैं? श्रीमती सोनिया गांधी, श्रीमती प्रियंका गांधी को इस बारे में जवाब देना चाहिए और श्री जीतू पटवारी को भी यह बताना चाहिए कि क्या वो अपने घर की माँ, बहन और बेटी के बारे में भी ऐसे शब्दों का उपयोग करते हैं? क्या उनकी नज़र अपने घर की बहन और बेटियों और माता में भी रस और चाशनी ढूंढती है? ये निश्चित रूप से इस बात का परिचायक है कि कांग्रेस पार्टी की नीच मानसिकता, कांग्रेस पार्टी की घृणित मानसिकता इस देश की मातृशक्तियों के लिए है।
कांग्रेस की मानसिकता, दृष्टि और महिलाओं के प्रति भाव ये कितने निकृष्ट हैं, ये कांग्रेस के नेताओं के बयान से एक बार नहीं बल्कि बार बार स्पष्ट होता है। एक राष्ट्रीय पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष ऐसी बात कहेंगे और महिला में, वरिष्ठ नेत्री में रस देखेंगे, रस ढूंढेंगे। महिला बाल विकास मंत्री रह चुकी वो महिला, अरे निंदा करनी है तो उनकी कार्यशैली की करो।
उनके विषय में कोई राजनीतिक ठोस बात कहनी है वो कहो, पर इस तरह की भाषा का प्रयोग पता नहीं किस डिक्शनरी में से ये ढूंढ ढूंढ के लाते हैं शब्द। कभी टंच कहते हैं, कभी आइटम कहते हैं, कभी महिला नेत्री इनकी कहती है कि रेप तो होते रहते हैं। और ये वो पार्टी है जिसका नेतृत्व भी महिलाएं कर रही हैं। जीतू पटवारी स्पष्ट करें क्या वे अपनी महिला नेत्रियों में भी इसी प्रकार रस ढूंढने की बात कहेंगे या कहते होंगे या सोचते होंगे क्या? और मध्य प्रदेश की जनता ही नहीं, सारे देश की जनता कांग्रेस की इस मानसिकता का विरोध करती है, भर्त्सना करती है, निंदा करती है। और आने वाले सात तारीख और तेरह तारीख के चुनाव में न केवल मातृशक्ति बल्कि संपूर्ण सभ्य समाज इसका मुंह तोड़ जवाब देगा अपने मतदान के माध्यम से।
खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।